दोस्तों, आज हम बनाएंगे एक कप गेहूं के आटे से ढेर सारा मोदक। इसे बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। कम खर्चे कम सामान में ही बिना mould आप इसे झटपट व आसानी से बना सकते हैं। ये खाने में टेस्टी होने के साथ-साथ हेल्दी भी हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने गैस पर कढ़ाई रखी है। इसमें एक चम्मच घी डालेंगे। आधा कप मैंने घी ली है, बाकी के घी का इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। घी कोई सी भी क्वालिटी का ले सकते हैं जो आपके पास उपलब्ध हो। मैंने देसी घी ली है। घी मेल्ट हो जाने पर इसमें मैंने एक चम्मच सौंफ डाला है और दो चम्मच हम इसमें सफ़ेद तिल डाल रहे हैं। इससे मोदक में बहुत ही बढ़िया क्रंच आएगा। इनको कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे और जैसे ही तिल चटक जाए तो इसमें हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। यहाँ पर मैंने काजू बादाम पिस्ता को बारीक काट कर ली है। इसे आप कम ज़्यादा ले सकते हैं या जो ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो वो आप ले सकते हैं। साथ में मैंने आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट ली है, यानी नारियल का बुरादा। यदि आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट नहीं है तो आप सूखे नारियल को मिक्सर जार में पीस कर भी ले सकते हैं। इन सारी चीज़ों को हमें धीमी आंच पर अच्छे से रोस्ट करना है, जिससे इनका कच्चापन चला जाए और इनमें अगर नमी हो वो निकल जाए। इस तरह से सभी चीज़ों को आप भून कर लेंगे ना तो मोदक को आप लंबे समय तक स्टोर कर सकेंगे। तो देखिए इनका कलर हल्का गोल्डन हो गया है। तो अब हम इनको एक बॉल में निकाल लेंगे और इनको थोड़ा ठंडा कर लेंगे। और अब ये जो बचा हुआ घी है ना, इसे हम इसी कढ़ाई में डाल देंगे और इसे अच्छे से मेल्ट होने देंगे और थोड़ा गर्म कर लेंगे। और देखिए घी मेल्ट भी हो गया है और थोड़ा गर्म भी हो गया है। गैस का फ्लेम हमें धीमा ही रखना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप गेहूं का आटा। ये वही आटा है जिससे हम रोटियां बनाते हैं। इनको घी में डालकर अच्छे से मिलाते हुए इनको भूनेंगे, जिससे आटा कच्चा ना रहे। जितनी ही अच्छी तरह से आप इनको रोस्ट करके लेंगे ना, मोदक हमारे उतने ही अच्छे बनेंगे। तो इनको हमें तब तक भूनना है जब तक कि इनमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और इनका कलर हल्का गोल्डन ना हो जाए। इनको ब्राउन नहीं करना है, धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए भूनना है। आटा जल्दी जलने लगता है, मीडियम आंच पर या तेज आंच पर भूनेंगे ना तो आटा जल जाएगा, टेस्ट तो खराब होगा ही, कलर भी अच्छा नहीं आएगा। तो देखिए इनको मैंने धीमी आंच पर आठ से दस मिनट तक भूना है। इनमें से अच्छी सी खुशबू आ रही है। आटा हमारा अच्छे से भुन चुका है। तो इनको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इनको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जब तक ये ठंडे हो रहे हैं तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ सेम कढ़ाई ली है, ज़्यादा बर्तनों का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, एक ही कढ़ाई में हम सारा काम करेंगे। तो इसमें हम एक कप दूध डालेंगे और आधा कप चीनी। जिस कप से मैंने आटा ली थी ना, उसी कप से मैंने सभी चीज़ों को नाप कर ली है। चीनी की मात्रा आप अपने हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा मीठा खाना आप पसंद करते हो। और देखिए, एक से दो मिनट तक मैंने इनको लगातार चलाते हुए पका ली है। चीनी मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। यहाँ पर मैंने आधा कप मिल्क पाउडर ली है। इससे मोदक में मावे वाला टेस्ट आएगा। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो दूध की मात्रा डबल कर लीजिएगा और उसे आधा होने तक पका लीजिएगा। और देखिए, मिल्क पाउडर को सीधे कढ़ाई में नहीं डालना है, इसमें थोड़ा सा नॉर्मल दूध डालकर मिला लीजिएगा। उसके बाद इनको कढ़ाई में डालिएगा। सीधे पाउडर डाल देंगे तो इनमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक उबाल आने तक पका लेंगे। उबाल आने पर पाँच से छः धागे मैं केसर के डाल रही हूँ और थोड़ी सी जायफल। कोई भी मीठे चीज़ में थोड़ा सा जायफल डालकर लेने से मीठे का फ्लेवर बढ़ जाता है। ज़्यादा नहीं डालना है, बस चुटकी भर हमें इसे ग्रेट करना है। अगर आपके पास जायफल या केसर नहीं है तो इसके बिना भी आप इसे बना सकते हैं। ये दोनों ही पूरी तरह से ऑप्शनल है। अब इसमें नारियल और ड्राई फ्रूट्स का मिक्सचर डाल देंगे जो हमने भून कर रखी थी। तो देखिए, आधे मिक्सचर को मैंने बचा ली है, इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अब फ्लेवर के लिए मैं इसमें चार से पाँच कुटी हुई इलायची डाल रही हूँ। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम लो कर देंगे। और अब इसमें ये आटा डालेंगे जो हमने भून कर रखी थी। तो सारे आटे को मैंने एक साथ डाल दी है। अब इसमें गुठलियाँ ना पड़े तो इनको लगातार चलाते हुए मिलाएंगे। तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि ये डो जैसा ना हो जाए और ये कढ़ाई न छोड़ने लगे। धीरे धीरे आप देख सकते हैं कि ये डो के फॉर्म में आने लगा है और ये कढ़ाई से बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। आटा अच्छे से भुना हुआ है तो इनको हमें देर तक पकाना नहीं है। जब ये इस तरह से इकट्ठा होने लगे तो हमें गैस ऑफ कर देना है और इनको एक प्लेट में निकालकर थोड़ा ठंडा कर लेना है। तो सारे मिक्सचर को मैंने प्लेट में निकाल ली है। अब हम इसे थोड़ा सा फैला लेंगे जिससे कि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। जब तक ये ठंडे हो रहे हैं तब तक हम एक काम कर लेते हैं। ये जो हमने मिक्सचर बचा कर रखी थी ना, इसमें एक चौथाई कप मिल्क पाउडर डालेंगे और दो से तीन चम्मच दूध डालकर इनको अच्छे से मिला लेंगे।
और मिलाने के बाद देखिए ये अच्छे से बाइंड हो रहे हैं। तो इनके हम छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। इस तरह से मोदक के लिए बढ़िया सी फिलिंग भी तैयार हो जाती है। आप चाहें तो बिना फिलिंग के भी मोदक बना सकते हैं। इधर आटा थोड़ा ठंडा हो गया है, तो चलिए अब हम मोदक बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम mould वाला बनाएंगे। बिना mould के भी आप मोदक बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे आगे मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो आटे को mould में डालने के बाद इसे अच्छे से दबा लीजिएगा, जिससे कि इसके ऊपर अच्छा सा सेपा जाए और निकालते समय ये टूटे फूटे नहीं। तो हम यहाँ पर स्टफिंग वाला मोदक बना रहे हैं, तो इसके अंदर होल कर लेंगे और इसके अंदर ये बॉल डालकर अच्छे से दबा देंगे और इसके ऊपर आटा लगाकर अच्छे से पैक कर लेंगे। आप चाहें तो इसे बिना स्टफिंग के भी बना सकते हैं। और देखिए कितना अच्छे से ये डिमोल्ड हो गया है, कहीं से भी टूटा फूटा नहीं है, एकदम परफेक्ट से पाया है। और देखिए इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स डाला था ना, वो साफ नज़र आ रहे हैं। सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से भून कर ली है, तो इनको आप 8 से 10 दिन भी रखेंगे ना तो ये ख़राब नहीं होंगे। ये सारे मोदक मैंने mould से बनाई है। अब चलिए बिना mould के हम मोदक बना लेते हैं। तो थोड़ा सा डो हाथ में लेंगे, इसे मुट्ठी में दबाते हुए रोल कर लेंगे और अब इसे हथेली के बीच में रखेंगे और ऊपर की तरफ दबाते हुए थोड़ा पतला कर लेंगे और नीचे की तरफ थोड़ा फ्लैट रखेंगे। अब एक चम्मच या टूथपिक लीजिए, इससे इस तरह से हल्का सा प्रेस करते हुए इस पर निशान बना लीजिए। और देखिए कितना खूबसूरत सा ये मोदक बनकर तैयार हो गया है। ये बिना mould के मैंने बहुत ही आसानी से बनाया है। तो सारे मोदक को मैंने बनाकर तैयार कर ली है। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है, झटपट बन जाते हैं, टेस्टी भी हैं और हेल्दी भी। तो दोस्तों गणपति बप्पा के लिए रोज़ कुछ न कुछ बनाना होता है, तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। और गणपति बप्पा के लिए वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।